नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का MISSION MATHEMATICS का दिनांक 25 नवंबर 2024 का वर्कशीट लेकर के उपस्थित हूँ। हमारा आज का टॉपिक है surface area of right circular cone, यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। हम शंकु का वक्र, लंब वृत्तीय शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अ, कैसे निकालना सीखें। अब किसी ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल उसके फलकों के क्षेत्रफल का योग के बराबर होता है। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, अ, जो होता है surface area of solid in the sum of areas of all its face. We use square unit to represent the surface area of solid figure. In the given figure is example of right circular cone. अर्थात, अ, हम किसी ठोस आकृति के पृष्ठीय क्षेत्रफल को दर्शाने के लिए वर्ग इकाइयों का उपयोग करते हैं। अ, दी गई आकृति लंब वृत्तीय शंकु का उदाहरण है। यहाँ पे चित्र में बिंदु ए दिया हुआ है जो लंब वृत्तीय शंकु का शीर्ष है, और ए बी, अ, जो है अंदर से ये तेरी, मतलब ए बी उसकी हाइट है, ऊंचाई है, और बी सी, अ, ये इसका रेडियस है, त्रिज्या है, और ए सी एक तिर्यक ऊंचाई हो जाएगी यानी स्लेंट हाइट। अब यहाँ पे इस चैप्टर में हम शंकु से मतलब है हमारा लंब वृत्तीय शंकु यानी राइट सर्कुल, अ, राइट सर्कुलर कोन। अब इसको हम कैसे सॉल्व करें, सबसे पहले एक कोन ले लें, एक कोन, अ, कोन जो दिया हुआ है कोन बना ले। We cut अब, अब यहाँ से, अ, कोन के किसी किनारे से, अ, यहाँ से इसको काटेंगे तो, अ, और फैलाएँगे तो कुछ इस तरह से ये सर्कल है, तो, अ, ये सर, ये चारों साइड ऐसे फैल करके ये सर, वृत्त बन जाएगा, इस तरह से वृत्त बन जाएगा। वृत्त के चारों ओर, अ, ये सर्कल एक बिंदु पे घिरा हुआ दिखेगा। अ, अब a line along with we cut a cone is called slant height. ये हमने जो काटा है वो स्लैंट हाइट के अकॉर्डिंग काटा है, तिर्यक ऊंचाई के। अब इसमें हम ए और बी दे दिए, अ, दोनों पॉइंट को, दोनों एंड पॉइंट को हमने ए और बी दे दिया। In the paper we cut into hundred of, इसको अब बेस को छोटे-छोटे टुकड़ों में हमने कर, 100 टुकड़ों में कर दिया और सबका नाम B one, B two, B three इस तरह से दे दिया। तो ये सारे एक तरह से ट्रायंगल के रूप में शो हो जाएँगे, एक, अ, ट्रायंगल के रूप में, और, अ, ये एक ट्रायंगल के रूप में, अ, शो हो जाएगा, जिसमें वाले ट्रायंगल के रूप में हो जाएगा। और उसका बेस, अ, जो होगा, मतलब ये हाइट जो है एल के बराबर है और बी ये हो जाएगा राइट एंगल ट्रायंगल पे हो जाएगा, यानी स्लेंट हाइट है। तो each portion is almost small triangle whose height is slant height L and cone of cone, ये उसकी हाइट एच के बराबर हो जाएगा। तो एरिया क्या होता है, one by two into base into height. तो बेस तो इसका हो जाएगा B one B two B three है और हाइट सब में एल, तो ये one by two B one L, one by two B two L, one by two B three L, इस तरह से होता जाएगा। तो वन बाई टू और एल कॉमन ले ले, B one B two B three B, इस तरह से हो जाएगा सौ एंट्री। तो one by two into L into length of entire curve boundary, ये पूरी तरह से जो कर्व बाउंड्री है। और ये कर्व कैसा है, ये सर्कल के आकार का है। तो सर्कल का कर्व सरफेस मतलब एरिया क्या होता है, ये जो सरकमफेरेंस क्या होता है, तो perimeter of base of cone and circumference of base of cone is two pi r. तो यहाँ पे हमने रखा वन बाई टू और L into two pi r, तो ये टू से टू कट गया और आ गया फॉर्मूला पाई आर और एल। यही फॉर्मूला आपको इसका curve surface area of cone कहलाता है। यानी कर्व surface area जो होता है सी एस ए जो होगा पाई आर और एल, जहाँ पे एल जो होगा ये होता है under root H square plus R square के बराबर। अब टोटल surface area क्या हो जाएगा, टी एस ए हो, हो जाएगा, इसमें एक सर्कल और बढ़ जाएगा, तो pi R L plus pi R square, तो ये हो जाएगा pi R common L plus R, ये फॉर्मूला हो जाएगा टोटल surface area. अब इसी पे आधारित सवाल दिया है ट्राई your self के तहत, find the total surface area of right circular cone of base radi base दिया हुआ है, ये रेडियस दिया हुआ है आर बराबर में, आर बराबर में एट सेंटीमीटर और एच बराबर में सिक्स सेंटीमीटर, और पाई के बदले कह रहा है three point one four use करने के लिए। तो total surface area T S A of cone क्या होगा, one by three sorry pi r और एल प्लस आर. हमने यहाँ पे निकाला है पाई आर और एल प्लस are, तो यही यहाँ पे यूज करेंगे। तो ये हो जाएगा, पाई के बदले दिया हुआ है थ्री पॉइंट वन फोर use करने के लिए, थ्री पॉइंट वन फोर यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री पॉइंट वन फोर use करने के लिए, और आर के बदले दिया हुआ है, आर दिया हुआ है आपको एट सेंटीमीटर, एट, और ये है एट प्लस सिक्स, यहाँ पे एल आपको नहीं दिया है, एल आपको ज्ञात करना है। यहाँ पे एच दिया हुआ है, एल नहीं दिया हुआ, पहले एल ज्ञात करना है। तो एल बराबर में होता है H square plus R square. तो एच की वैल्यू आपको दिया हुआ है छः, छः का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर, तो इस तरह से हो जाएगा छत्तीस प्लस चौंसठ बराबर में अंडर रूट हंड्रेड बराबर में टेन और सेंटीमीटर। तो अब टी एस ए निकालेंगे, टी एस ए ऑफ कोन, तो पाई आर और एल प्लस आर होता है, तो three point one four into six के बदले यहाँ पे सॉरी आर के बदले दिया हुआ है एट और ये है टेन प्लस और आर के बदले एट दिया। अब इसको मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा three point one four into eight into eighteen. अब सॉल्व करते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा four hundred fifty two point one one six centimetre square इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे जो दिया हुआ है आज का, उसकी तरफ चले। यहाँ पे आपको कह रहा है जो कि एच दिया हुआ है फिफ्टीन और आर दिया हुआ है एट, तो और पाई की वैल्यू कह रहा है three point one four use करने के लिए। तो सबसे पहले एल ज्ञात करना होगा, तो एल बराबर में फिफ्टीन का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, तो ये फिफ्टीन का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है और चौंसठ यानी ये हो जाएगा टू एट नाइन जो सत्रह का होता है स्क्वायर। तो एल निकल गया, एल बराबर सत्रह। अब टी एस यहाँ पे सिर्फ कर्व surface area निकालना है, C S A of cone निकालना है, तो पाई आर एल होता है, तो पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और आर की वैल्यू आपको दिया हुआ है एट और इंटू ये दिया हुआ एल की वैल्यू सत्रह, तो इसको मल्टीप्लाई करें, इसका आंसर हो जाएगा चार सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो चार सेंटीमीटर स्क्वायर। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।